स्टूडेंट, आप सबका सेंटर किस कॉलेज और किस ज़िले गया है, ये चीज़ आप कमेंट में ज़रूर बता देना। तो मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि आप कैसे सेंटर पर आसानी के साथ पहुंच जाओगे। हेलो स्टूडेंट, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। स्टूडेंट, अगर आप भी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी का फॉर्म फिल कर रखा है तो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है कि आपका ADMIT CARD जो है वो अवेलेबल हो चुका है और आप लोग वेबसाइट पर जाके इसे डाउनलोड भी कर सकते हो, या फिर आप किसी साइबर कैफ़े पे जाना, वहाँ से भी आप डाउनलोड करा सकते हो। फ़िलहाल आपको प्रिंट करने के लिए तो साइबर कैफ़े पे जाना ही होगा, तो वहाँ पर आप जाके इसको डाउनलोड कर लेना और इसकी कम से कम दो या तीन कॉपी ज़रूर निकलवा लेना, क्योंकि आपका जो है ADMIT CARD काउंसलिंग के टाइम भी, भी ज़रूरत लगने वाली है इसकी। तो निकलवाना तो कलर प्रिंट ही निकलवाना। कलर प्रिंट के वैसे पंद्रह बीस रुपये लेंगे एक एक के, तो आप लोग निकलवा ज़रूर लेना। और हाँ, एक चीज़ और है, बहुत बच्चे कमेंट किए थे कि मेरा डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि वेबसाइट पे बहुत बच्चे जो है विजिट करते रहते हैं बार-बार, तो इसलिए जो है वेबसाइट पे हो सकता है कुछ दिक्कत आने लगे, बट ऐसी कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं। आपका जीमेल जो आपने जीमेल डाल रखी है और पासवर्ड जो फॉर्म फिलअप करते वक्त डाला था वही आपका यहाँ पर काम आएगा, उसी से आपकी जो है डाउनलोड होगी। और जो है कि वेबसाइट पे अगर कोई भी दिक्कत आती है, नहीं हो रहा है, फिर भी आप जो है कॉल कर कर भी आप जानकारी ले सकते हो। यहाँ पर एक नंबर भी दिया गया है, इस नंबर पे आप कॉल कर कर भी अधिक जानकारी ले सकते हो। तो आपका एग्ज़ाम जो है वो पाँच दिसंबर को होने वाला है। तो मैं कुछ चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ, तो उन चीज़ों को ध्यान से सुनना दोस्तों, जो कि आपके ADMIT CARD पे भी दी हुई हैं और मैं खुद का एक्सपीरियंस भी आप तक शेयर करूँगा। तो पहला काम दोस्तों आपको यही करना है कि ADMIT CARD आपको कलर प्रिंट निकलवाना है, ये काम सबसे पहले करना है। उसके बाद क्या करना है मैं आपको बता दूं दोस्तों, आप लोग जो है पहले सोच रहे थे कि आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन होगा, बट ऐसा नहीं है, आपका एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा, ऑफलाइन बेस होगा। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा और ओ एम आर सीट मिलेगी। तो ऑनलाइन होगा नहीं, वैसे ऑनलाइन होता तो ज़्यादा अच्छा होता, मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा होता, बट फिर भी ऑफलाइन है, फिर भी ठीक है। बहुत बच्चे जो है कंप्यूटर ज्ञान नहीं था तो वो डर रहे थे कि ऑनलाइन कैसे एग्ज़ाम देंगे, तो अच्छी बात है उनके लिए। तो यहाँ पर और चीज़ें मैं आपको बता दूँ, वहाँ पर आपको एक ओ एम आर सीट मिलेगी, जो कि आप हो सकता है पहली बार देखें तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। ये एक आंसर सीट होती है जिसमें आपको क्वेश्चन नंबर मतलब लिखा होता है, जैसे ये क्वेश्चन एक हो गया, ये दो हो गया, उसमें चार आपको गोले मिल जाएंगे ऐसे ऐसे। तो आपको जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसका नाम होता है बुकलेट, उसका बुकलेट नाम होता है, वो क्वेश्चन पेपर होता है, उसमें आपको क्वेश्चन दिया रहेगा और आंसर सीट ये मिलेगी। इसमें क्या होगा, कि आपने अगर पहला क्वेश्चन सॉल्व किया, पहले क्वेश्चन का जो भी आंसर सही होगा, जैसे दूसरा सही है तो आप दूसरे पे गोला बनाओगे पेन से, ऐसे आपको बनाना और खाली बिल्कुल नहीं रखना, इसका फुल भर देना है स्टूडेंट्स, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, आप क्वेश्चन पेपर, हाँ क्वेश्चन पेपर और जो आंसर शीट मिलेगी उस पर आपको रोल नंबर और जो भी कोड वगैरह पढ़ते हैं, सेंटर कोड भी पड़ता है, तो ये सब चीज़ें अच्छे से पढ़ के और अच्छे से सही सही डालना है, गलत नहीं डालना है, नहीं आपके लिए प्रॉब्लम होगी। और पहला काम, सबसे पहला काम क्या करना है तो स्टूडेंट मैं आपको बता दूँ कि आपका एग्ज़ाम 11 से 2 बजे तक है और ADMIT CARD पे साफ-साफ दे रखा है कि आपको 10 बजे तक पहुँच जाना है। तो मेरी बात आप लोग ध्यान से सुनिए, आप 10 बजे से अगर बाद में पहुँचे तो आपके लिए प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए आप 10 बजे से पहले ही पहुँच जाइए, क्योंकि 10 बजे आपको एंट्री मिलने लगेगी। 10 बजे से पहले ही आप ये समझ लो कि एंट्री देना शुरू हो जाए, क्योंकि बहुत बच्चे आएँगे और एंट्री देने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। क्यों टाइम लगता है मैं आपको ये भी क्लियर कर दूँ। वहाँ पर आप जाना तो आधार कार्ड भी लेके जाना, क्योंकि बिना आधार के कुछ होगा नहीं। वहाँ पर आपके आधार और ADMIT CARD पे दो चीज़ें चेक की जाएंगी। पहला आधार पे आपका नेम चेक किया जाएगा और दूसरा date of birth, date of birth check की जाएगी। दोनों चीज़ें आपके ADMIT CARD और आधार से मिलाई जाएंगी, तभी आपको जो है अंदर जाने दिया जाएगा। वैसे फ़ोटो के ऊपर इतना विशेष ध्यान देते नहीं, लेकिन दो चीज़ें आधार पर एडमिट का ADMIT CARD और आधार पर नेम और डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा ध्यान दी जाती हैं, ठीक है। और साथ में आपको तीन फ़ोटो, कम से कम तीन फ़ोटो को लेके जाना है सेंटर पर, सेंटर पर, तभी आपके लिए बेहतर होने वाला है, नहीं तो आपके लिए प्रॉब्लम हो जा-, जाएगी। अब मैंने बोला कि 10 बजे आपको क्यों पहुंचना है, 10 बजे से आपको एंट्री मिलने लगती है। और मैं आपको बता दूं वहां पर आपका आधार चेक किया जाता है, उसके बाद आपका जो है फिंगरप्रिंट भी लिया जाता है और फ़ोटो भी लिया जाता है। तो कई सारे प्रोसेस होते हैं जिस वजह से प्रति स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए आपकी जो एंट्री है वो पहले ही वहाँ पर होने लगती है, काफ़ी पहले होने लगती है। इसलिए आप देर से अगर पहुँचोगे तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, आपको एग्ज़ाम देने नहीं दिया जाएगा। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। और आप सेंटर पे जाएं तो किसी ना किसी को साथ लेके जाएं, अपने फ्रेंड, अपने भाई, अपने माता-पिता जो भी हो उनको लेके जाएं, आपके लिए और भी अच्छा होगा। क्योंकि इस ADMIT CARD पे आपको दे रखा है कि वहाँ पर आपको फ़ोन, बैग्स वगैरह कोई भी सामान रखने की व्यवस्था नहीं होगी, बट ऐसा होता नहीं है। लगभग सेंटर जो होते हैं उन पर जो है आपका बैग और फ़ोन वगैरह जमा करने की व्यवस्था होती है, बट फिर भी आप लेके जाना। और मेरे हिसाब से तो आपका फ़ोन वगैरह जमा हो जाएगा, वो लोग पैसे लेते हैं यहाँ जमा करने के, 10 रुपये या 20 रुपये जो भी लों। और बेल्ट, जितने भी लोग बेल्ट पहन के जाएंगे उन, उनको बेल्ट बाहर ही रखना होगा, तो इसलिए हो सके तो बेल्ट ना पहन के जाए। अगर पहन के जाएं तो जो भी आपके साथ जाए उसे दे दें, ज़्यादा अच्छा होगा। किसी के साथ जाएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है।
और मैंने उसके बाद आपको जो आप पूछोगे रफ़ कार्य कहाँ पे करेंगे, तो आपकी जो बुकलेट होगी, जो क्वेश्चन पेपर होगा, उसी के पीछे आपको रफ़ कार्य के लिए आपको कुछ पेज मिल जाते हैं, तो उसी पे करना होगा। और एक चीज़, आपकी ओ एम आर सीट और जो बुकलेट, जो क्वेश्चन पेपर होगा, ये दोनों चीज़ें जमा कर ली जाएंगी, आपको दी नहीं जाएंगी। ये चीज़ क्लियर कर लीजिए। आपको एक चीज़ दी जाती है, जो आंसर सीट होगी, ओ एम आर सीट, तो उसके नीचे आपको एक वो लिखा रहता है जो कि आपका, आप जो भी लिखते हो नीचे छप जाता है, वो शायद रहेगा और उसमें भी सेम रहेगा ओ एम आर सीट, तो वो चीज़ आपको दे दी जाएगी, ताकि आप जब आपकी आंसर की आएगी तो आप उससे मैच कर सकते हो कि मैंने क्या सही किया था और क्या जो है ऑप्शन सही था, सब कुछ मैच कर सकते हो उससे। तो ये कुछ आपका होने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपको फॉलो करना होगा, नहीं तो आपके लिए दिक्कत होगी, जैसा कि मैंने इस वीडियो में बता रखा है। तो आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन ही होगा। और एक चीज़, आप लोगों का सेंटर कहाँ गया है, प्लीज़ आप लोग कमेंट में बताना ज़रूर। अगर किसी का भी लखनऊ आया है तो आप लोग लखनऊ का ज़रूर बताना कि आपका लखनऊ में किस कॉलेज गया है। तो लखनऊ का तो बहुत बच्चों को आएगा, तो आप ये चीज़ ज़रूर बताना कि लखनऊ के किस कॉलेज में गया है। तो मैं आपको ये भी वीडियो बता दूंगा कि आप लखनऊ का सेंटर है तो आप लखनऊ के सेंटर में किसी भी सेंटर पर कैसे आसानी के साथ पहुंच सकते हो, तो कमेंट में ज़रूर बता देना स्टूडेंट।